दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग इस रैखिक समीकरण युग्म को दो विधियों से हल करना seekhenge. पहला प्रतिस्थापन विधि से, दूसरा विलोपन विधि से। ये दोनों ही विधियाँ आप लोगों को समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि स्क्रीन पर आपको जो भी प्रश्न दिख रहे हैं इन सभी को हल करने के लिए इन्हीं दोनों विधियों का उपयोग किया जाता है। और इस तरह के प्रश्नों में से एक प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर पूछता है, और वो भी सबसे अधिक नंबर का, या तो छः नंबर का आता है या फिर चार नंबर का आता है। तो इन दोनों विधियों को अच्छे से समझने के लिए आपको ये वीडियो अंत तक देखना ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसे प्रतिस्थापन विधि से हल करेंगे, लेकिन प्रतिस्थापन विधि से हल करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि प्रतिस्थापन का मतलब क्या होता है। तो देखिए, प्रतिस्थापन का मतलब होता है किसी एक चीज़ को हटा करके उसी जगह पर कोई दूसरी चीज़ रखना। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे पेन ये रखा हूँ और अगर मैं इसी पेन को हटा करके बिल्कुल इसी जगह पर ये मैं कोई दूसरा पेन रख दूँ तो ये हो गया प्रतिस्थापन। ठीक है, अभी जब मैं आगे समझाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। तो आपको ऐसे ही दो समीकरण दे देगा और आपसे कहेगा कि इसे प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। तो आपको करना क्या होगा, ऊपर वाले समीकरण को समीकरण एक मान लेना है और नीचे वाले समीकरण को समीकरण दो मान लेना है। ठीक है, आपको इतना करना है। उसके बाद हम लोग लिखेंगे समीकरण एक से। तो आपको लिखना है समीकरण एक से। अब समीकरण एक से लिखने का मतलब यही है कि हम लोग समीकरण एक को हल करके x का मान निकालेंगे। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे समीकरण एक लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर सात। तो हम लोग इसी समीकरण को आगे हल करके x का मान निकालेंगे, यानी कि इसी समीकरण को हमें आगे हल करते जाना है और इसको हल करते समय ऐसा करना है ताकि x बराबर इधर कुछ भी आ जाए, यानी कि ऐसे हल करना है ताकि बराबर के इधर केवल x बचे और बराबर के उधर कुछ भी आ सकता है, लेकिन नियम के अनुसार रहना चाहिए। ठीक है, तो चूंकि बराबर के इधर x है और यहाँ पे तीन वाई साथ में है तो हम तीन वाई को इधर भेज देंगे, तो ये हो जाएगा दो एक्स बराबर सात माइनस, चूँकि प्लस तीन वाई है ना तो बराबर के इधर आएगा तो माइनस तीन वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दो एक्स का मतलब होता है दो गुणा एक्स, बीच में गुणा। यहाँ पे देखिए आप लोग एक रूल समझ लीजिए कि जब भी यक्स और वाई के साथ में कोई अंक चिपका हो, यानी कि बिल्कुल साथ में चिपका हो उसके, तो उनके बीच गुणा होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे दो एक्स है तो ये यक्स के साथ दो चिपका हुआ है, तो इसका मतलब दो गुणा एक्स, इसका मतलब ये होगा। वैसे ही अगर तीन वाई दिया गया है तो तीन गुणा वाई, इसका मतलब ये होता है। इन दोनों के बीच देखिए कोई चिन्ह नहीं है, मतलब गुणा का चिन्ह है। इन दोनों के बीच कोई चिन्ह नहीं, मतलब गुणा का चिन्ह है। तो आप लोग यहाँ से ये समझ लीजिएगा कि इनके बीच में हमेशा क्या होता है, गुणा का चिन्ह होता है। तो यहाँ पे दो एक्स का मतलब क्या है, दो गुणा एक्स।
तो जब भी गुणा के रूप में कोई संख्या दिया रहता है और उसे बराबर के दूसरे साइड ले जाते हैं तो वो बटा में हो जाता है, यानी कि भाग में चला जाता है। तो यहाँ से x बराबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा सात माइनस तीन वाई। अब देखिए जब गुणा वाला भाग में जाता है तो बराबर के दूसरे साइड जितना भी कुछ दिया रहता है सभी का बटा हो जाता है। तो ये पूरा शुरू से लेकर ये पूरा बटा होगा ना, अब ये दो पूरा नीचे आ जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने क्या बताया था, मैंने कहा था कि आपको ऐसे हल करना है ताकि बराबर के इधर केवल अकेले एक्स बच जाए और इधर कुछ भी आए नियम के अनुसार। तो मैंने इसको नियम के अनुसार ला दिया, एक्स बराबर इतना। अब इसी को आपको समीकरण तीन मान लेना है, ठीक है। चूँकि समीकरण एक और दो तो हो गया, अब दो के बाद तीन ही तो अगर इसे हमें समीकरण तीन मान लेना है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपको ये सब नहीं समझ आ रहा है कि ये तीन वाई इधर आए तो माइनस तीन वाई कैसे हो गया और यहाँ पे गुणा है तो भाग में कैसे चला गया, तो यक्स का मान निकालने वाला जो नियम होता है उसे अगर आप समझ लेते हैं तो ये सब आपको अच्छे से समझ आएगा। तो मैंने यक्स का मान निकालने के ऊपर तीन वीडियो बनाया है, आप लोग उन तीनों वीडियो को देख लीजिएगा, आपको ये सभी अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। उन तीनों वीडियो का प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, उसका लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा, आप लोग उसे ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे चूंकि सात माइनस तीन वाई इसे हल करेंगे तो ये हल नहीं होगा। यहाँ पे देखिए बहुत लोग क्या करेंगे कि सात माइनस तीन वाई यहाँ पे ऊपर है ना, तो बहुत लोग ऐसे करेंगे सात में से तीन घटा चार और ये वाई का वाई रहेगा, तो ऐसे नहीं घटता है। ये देखिए y अगर है तो y वाला कोई अंक रहेगा तभी घटेगा। जैसे अगर ये सात है तो अगर ये सात वाई रहता तब जा कर के ये चार चार वाई होता, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा कि जो अंक होता है, जो संख्या, वो संख्या के साथ ही जुड़ता घटता है और जो y वाला है वो y वाले के साथ ही जुड़ता घटता है, ठीक है। अभी आपको आगे समझ में आता जाएगा। तो इसके बाद यक्स का मान आएगा तो इसे समीकरण तीन मान लेना है। अब यहाँ पे देखिए यक्स बराबर ये पूरा इतना है, यानी कि ये दोनों चीज़ बराबर है ना, तो अगर हम लोग इसी यक्स के मान को समीकरण दो में रख दें तो हमारा y का मान निकल जाएगा। तो हम लोग लिखेंगे यक्स का मान समीकरण दो में रखने पर। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज़ समझ लीजिए कि मैंने सबसे पहले समीकरण एक से लिखा, फिर मैंने समीकरण एक को हल करके यक्स बराबर यहाँ पे कुछ इतना ला दिया। अब मैंने इसे समीकरण तीन माना, चूँकि ये जो है समीकरण एक से मैंने हल करके लाया है तो इसी मान को हम समीकरण दो में रखेंगे, ठीक है। आप समीकरण एक से आपने मान निकाला है तो आप समीकरण एक में नहीं रख सकते हैं, इसको आप समीकरण दो में रखेंगे। तो यहाँ पे रख दीजिए समीकरण दो में। तो समीकरण दो क्या है, समीकरण दो है तीन एक्स माइनस वाई बराबर पाँच। तो इसी यक्स के जगह आप ये पूरा रख दीजिए तो ये हो जाएगा तीन गुणा, चूँकि इनके बीच गुणा रहता है ना, अब यक्स ये पूरा रखिए तो ये हो जाएगा सात माइनस तीन वाई बटा दो।
और बचा क्या, माइनस वाई बराबर पाँच, ये बचेगा। तो आप लोग यहाँ से एक और चीज़ समझ लीजिए कि जब भी आप यक्स का मान उठा करके समीकरण दो में रखेंगे तो यहाँ पे आप कोष्टक लगाना ज़रूरी है। यानी कि पहले यक्स था ना, अब यक्स जगह आपने ये रखा तो कोष्टक लगाना ज़रूरी है, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए तीन है ना, तो तीन बटा एक हम लिख सकते हैं। देखिए कोई भी संख्या हो, चाहे कुछ भी दिया हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पे पाँच दिया है तो मैं पाँच का बटा एक लिख सकता हूँ, यानी कि बटा एक हम लोग अपने मन से लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए तीन वाई है तो इसका हम बटा एक अपने मन से लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो वैसे यहाँ पे सभी का बटा बटा एक कर लीजिए, यहाँ पे मैं बटा एक कर लेता हूँ। अब मैं बटा एक क्यों कर रहा हूँ, अभी मैं आगे आपको समझ आ जाएगा। तो अब तीन का ऊपर गुणा कर लीजिए तो तीन साते इक्कीस हो गया, तीन का माइनस तीन वाई में गुणा करेंगे तो माइनस नौ वाई हो गया, फिर बटा एक का दो में गुणा करेंगे दो हो जाएगा, फिर माइनस वाई बटा एक बराबर पाँच बटा एक। तो देखिए मैं इस तरह का सवाल भी उस प्लेलिस्ट में हल करवा दिया है, यानी कि यक्स का मान निकालने वाला जितना भी सवाल होता है उसको मैंने केवल तीन वीडियो बनाया, उसी में मैंने पूरा रूल समझा दिया है, उसी में आपको इस तरह का सवाल भी हल मिल जाएगा। तो आप लोग उस उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वैसे मैं इसमें थोड़ा बेसिक से समझाऊंगा भी, अगर आपको नहीं समझ आता है तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। उसका लिंक मैं यहाँ पे दे दूँगा। तो चलिए इसे हल करते हैं। तो चूंकि यहाँ पे देखिए बराबर के इधर एक भिन्न है और यहाँ पे दूसरा भिन्न है, ठीक है। तो भिन्नों का घटाना आपको कैसे करना है, देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पे मेरे पास एक दो बटा तीन है, फिर माइनस तीन बटा पाँच। अगर मान लीजिए यहाँ पे हमें भिन्नों का घटाना दिया गया है तो इसको हम लोग दो तरीके से हल कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि हम लोग तीन और पाँच का एलसीएम ले फिर उसको हल करें। दूसरा तरीका ये होता है कि हम लोग तिरछा गुणा करके हल करते हैं। तो पाँच का दो में गुणा करेंगे, पाँच दूना दस, माइनस है तो माइनस लगाइए, तीन का तीन में गुणा करेंगे, तीन त्रिका नौ, फिर बटा अब नीचे का गुणा गुणा कर लेते हैं, तीन पाँचे पंद्रह, तो दस में से नौ घटेगा एक और ये नीचे पंद्रह, यानी कि इसको हल करके एक बटे पंद्रह आएगा। ये तिरछा गुणा करके हमने हल किया है। तो पाँच का इसमें गुणा करेंगे, फिर तीन का इसमें गुणा करेंगे, फिर ऐसे गुणा कर देंगे। तो सेम रूल इसमें भी लगेगा ना, क्योंकि ये भी तो भिन्न है, ये भी भिन्न है, तो बिल्कुल वैसा ही रूल लगाइए। तो एक का गुणा आप इस ऊपर वाले में गुणा करेंगे तो चूंकि एक का गुणा किसी में करेंगे उतना ही आएगा, तो ये हो जाएगा इक्कीस माइनस नौ वाई, इतना हो गया। अब यहाँ पे माइनस है तो माइनस लगा दीजिए, दो का गुणा वाई में करेंगे दो वाई हो जाएगा, फिर बटा अब दो का एक में गुणा करेंगे तो दो हो जाएगा, फिर बराबर इधर पाँच बटा एक है ही। अब यहाँ पे ऊपर देखिए चूँकि ये वाई है और ये वाई है तो ये वाई वाला एक साथ हल हो जाएगा, ये अंक वैसे ही रहेगा, इक्कीस हो जाएगा। चूँकि माइनस नौ वाई माइनस दो वाई ये जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह वाई। अगर आपको ये भी नहीं समझ आ रहा है कि ये कैसे जुड़ जा रहा है तो मैंने इस पर भी एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा, आप लोग उसे भी देख लीजिएगा। तो ये इतना हो जाएगा, फिर बटा दो बराबर पाँच बटा एक। तो देखिए इसके बाद हम लोग एक अलग रूल लगाते हैं, जब बीच में बराबर आ जाए और बराबर के इधर केवल एक बटा दिखे और बराबर के इधर केवल एक बटा दिखे तो हम लोग एक रूल लगाते हैं कि इस एक का गुणा ऐसे तिरछा इसमें गुणा कर देते हैं और दो का गुणा इधर गुणा कर देते हैं। तो एक का गुणा इसमें करेंगे तो उतना ही आ जाएगा, इक्कीस माइनस ग्यारह वाई बराबर दो का गुणा पाँच में करेंगे तो दस हो जाएगा। यानी कि इसको हल करके हम इतना लिख सकते हैं, क्योंकि हम लोग नीचे इसमें दो का एक में गुणा नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि यहाँ पे बीच में जो है बराबर दिया गया है और अगर यहीं पे प्लस या फिर माइनस रहता बराबर की जगह, तब हम लोग ऐसे तिरछा भी गुणा करते हैं और ऐसे भी गुणा करते हैं। लेकिन जब बीच में बराबर दे देता है और बराबर के इधर एक भिन्न रहता है, बराबर के दूसरे साइड एक भिन्न रहता है, तो हम केवल ऐसे तिरछा गुणा करके छोड़ देते हैं। ये रूल होता है। अब यहाँ से y का मान निकालना है तो निकाल लीजिए, माइनस ग्यारह वाई बराबर, अब ये हो जाएगा दस प्लस इक्कीस बराबर के इधर आ जाएगा तो माइनस इक्कीस हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस ग्यारह वाई बराबर दस में से इक्कीस घटाएंगे तो माइनस ग्यारह आएगा। अब यहाँ पे माइनस ग्यारह गुणा वाई है ना, तो यहाँ पे माइनस ग्यारह बराबर के इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, बटा में माइनस ग्यारह हो जाएगा। तो यहाँ से माइनस से माइनस कटा और ग्यारह से ग्यारह कट के कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो इस तरह से y बराबर एक आ गया। तो चूंकि देखिए हमें हल करने का मतलब क्या होता है, हमें y का मान निकालना रहता है और x का मान निकालना रहता है, तो y का मान तो निकल गया। अब इसी y के मान को हम समीकरण एक में रखें, दो में रखें, तीन में रखें, इन तीनों में से किसी में भी रखेंगे तो हमारा x का मान निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन इस समीकरण तीन में रखेंगे तो x का मान आसानी से निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम इसी y के जगह केवल एक रख दें तो x का मान यहीं से तुरंत नहीं निकल जाएगा, बिल्कुल सरल तरीके से। इसीलिए हम इसको समीकरण तीन में रखते हैं। आप चाहें तो किसी में भी रख सकते हैं। तो हम लिखेंगे y का मान समीकरण तीन में रखने पर। तो चलिए y का मान समीकरण तीन में रख देते हैं। तो समीकरण तीन क्या है, समीकरण तीन है x बराबर, पूरा लिख लेते हैं सबसे पहले, x बराबर सात माइनस तीन वाई बटे दो, यही तो है। तो इसी में आप रख दीजिए सात माइनस तीन गुणा y का मान क्या है, एक है, तो यहाँ पे एक रख दीजिए, फिर बटा दो। तो यहाँ से ये हो जाएगा सात माइनस तीन एकम तीन बटा दो, तो सात में से तीन घटेगा चार बटा दो, दो एकम दो, दो दूनी चार। तो यहाँ से x बराबर कितना आ गया, x बराबर दो बटे एक आ गया। और चूंकि एक नीचे है तो हम लोग एक को हटा भी सकते हैं, तो यहाँ से x बराबर कितना आ गया, x बराबर दो आ गया। तो इस तरह से x बराबर दो आ गया और y बराबर एक, इसका आंसर आ गया। तो इसको मैं फिर से समझा देता हूँ। सबसे पहले आपको समीकरण एक लिखना है, समीकरण दो, उसके बाद लिखना है समीकरण एक से, फिर समीकरण एक को हम लोग हल करके बराबर के इधर केवल x ला देंगे और इधर कुछ भी आए, इसे समीकरण तीन मान लेना है। फिर इसी मान को हमें समीकरण दो में रखना है, ठीक है। चूँकि हमने इसको समीकरण एक से निकाला है ना, तो हमें समीकरण दो में रखना पड़ेगा, तो इसे हम समीकरण दो में रखेंगे। तो चूँकि यक्स बराबर ये पूरा है तो हम लोग इसी यक्स की जगह ये पूरा रख सकते हैं क्योंकि दोनों बराबर है। तो यहाँ पे हम लोग रखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब देखिए इसको हम लोग प्रतिस्थापन विधि क्यों बोलते हैं। देखिए शुरू में यहाँ पे यक्स था, लेकिन हमने इसी यक्स को हटा करके इसके जगह ये पूरा रखा है, यानी कि इसको हमने प्रतिस्थापित करके ये रखा ना, इसीलिए प्रतिस्थापन विधि बोलते हैं।
अब इसके बाद इसे आप लोग हल करेंगे तो यह y बराबर एक आ जाएगा। इसी y के मान को आप समीकरण तीन में रखेंगे तो x का मान आ जाएगा। तो इस तरह से ये प्रतिस्थापन विधि हल हो गया। तो आप लोग ऐसे ही जितने भी सवाल होते हैं उन सभी को आप लोग प्रतिस्थापन विधि से हल करने की प्रैक्टिस करिएगा और बिल्कुल ऐसे ही हल करते जाएंगे तो आपको हर एक सवाल हल हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोग विलोपन विधि समझते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग इस रैखिक समीकरण युग्म को विलोपन विधि से हल करते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि, इन दोनों विधियों में से जो ये विलोपन विधि है, इस तरह इस विधि से सवाल जो होता है बहुत सरल तरीके से हल हो जाता है। तो आप लोग इसको ज़रूर अच्छे से समझिएगा, क्योंकि अगर आप इसे अच्छे से समझ लेते हैं तो फिर किसी भी रैखिक समीकरण युग्म को आप बहुत ही आसानी से हल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये भी सिंपल है, बस आप ध्यान से इसे समझिएगा। तो आपको ऐसे ही दो समीकरण दिया रहेगा, तो सबसे पहले हम इसे समीकरण एक मान लेंगे और इसे समीकरण दो मान लेंगे। ठीक है, अब उसके बाद हमें करना क्या है, चलिए मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि विलोपन का मतलब क्या होता है। तो देखिए विलोपन का मतलब होता है किसी चीज़ का विलोपन करना, यानी किसी चीज़ को विलुप्त कर देना। और विलुप्त करने का मतलब क्या होता है, गायब करना, यानी कि किसी चीज़ को गायब कर देना वही विलोपन कहलाता है। तो इसमें हम लोग वही चीज़ करते हैं, हम लोग यक्स वाले को गायब कर देते हैं तो केवल वाई वाला बचता है। तो जब वाई वाला बचता है तो हम लोग वाई का मान आसानी से निकाल सकते हैं, और जब वाई का मान निकल जाता है तो हम लोग उसी वाई के मान को एक या फिर दो में रखेंगे तो हमारा यक्स का मान निकल जाता है। ठीक है, अभी आपको आगे समझ आ जाएगा कि कैसे हम लोग गायब करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे यक्स के पहले तीन है ना, चूँकि हमें यक्स वाला गायब करना है तो हम लोग केवल यक्स वाले पर फोकस करेंगे। तो यहाँ पे यक्स के पहले तीन है तो इस तीन का गुणा हम समीकरण एक में कर देते हैं, और इस यक्स के पहले दो है तो हम लोग इस दो का गुणा समीकरण दो में करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले वही लिखते हैं, तो लिखेंगे समीकरण एक में तीन से तथा समीकरण दो में दो से गुणा करने पर। तो देखिए मैंने क्या लिखा, समीकरण एक में तीन से तथा समीकरण दो में इस दो से गुणा करने पर, यानी कि इस तीन से गुणा हम इसमें कर देंगे और इस दो का गुणा हम लोग इसमें कर देंगे। तो चलिए गुणा कर लेते हैं हम लोग। तो इस तीन का गुणा आप सभी में पूरा शुरू से लेकर अंत तक गुणा करेंगे ना, तो तीन का गुणा दो में करिए, तीन दूना छः एक्स प्लस तीन का तीन में गुणा करेंगे, तीन तरीका नौ वाई, फिर बराबर तीन का सात में गुणा करेंगे, तीन सते इक्कीस हो गया। ठीक है, अब आप इसको समीकरण तीन मान लीजिए। अब हम लोग समीकरण दो में इस दो से गुणा करेंगे तो दो से गुणा करिए सभी में, तो दो तिया छः एक्स हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा माइनस दो वाई बराबर दो पाँच छः दस। तो आप इसको समीकरण चार मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको समीकरण तीन और चार निकालने के बाद अब आपको समीकरण तीन में चार घटाना भी पड़ सकता है, समीकरण तीन और चार को जोड़ना भी पड़ सकता है। तो कैसे हम लोग पता करेंगे कि हमें समीकरण तीन में से चार को घटाना है या फिर समीकरण तीन में चार को जोड़ना है? तो ये आपको इसको देख करके पता लगेगा। यानी कि चूंकि हम लोग केवल यक्स के पहले दो है और तीन है तो ऐसे गुणा कर रहे हैं ना, यानी केवल यक्स पर फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी केवल यक्स पर फोकस करिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे छः एक्स है, यहाँ पर भी छः एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी इस तरह से गुणा करेंगे ना तो ये गुणा वाला ये दोनों बराबर ही आएगा। जैसे यहाँ पे छः एक्स है तो यहाँ पे भी छः एक्स आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों का छः एक्स छः एक्स है। तो अगर इन दोनों बराबर वाले के पहले अगर दोनों का प्लस प्लस चिन्ह है, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, अगर इन दोनों के बराबर के पहले प्लस प्लस चिन्ह है, यानी कि दोनों का अगर सेम चिन्ह है, तब हम लोग उस स्थिति में घटाते हैं, समीकरण तीन में से चार को घटाएंगे। और अगर इन दोनों के पहले माइनस माइनस का चिन्ह है तब भी तो सेम सेम चिन्ह है, तो उस स्थिति में भी हम लोग घटाते हैं। लेकिन अगर एक का चिन्ह प्लस है दूसरे का चिन्ह माइनस है तब हम लोग जोड़ते हैं। तो अगर आपको अभी भी अच्छे से समझ नहीं आ रहा है तो अभी आपको समझ आ जाएगा। तो देखिए कोई भी संख्या हो उसके आगे अगर माइनस का चिन्ह नहीं है तो उसके आगे प्लस का चिन्ह रहता है। तो यहाँ पे चूंकि माइनस का चिन्ह है इसका मतलब इनके और इनके पहले प्लस प्लस का चिन्ह है। तो जब इन दोनों के पहले प्लस प्लस का चिन्ह है यानी कि सेम चिन्ह है तो हम क्या करेंगे, हम समीकरण तीन में से चार को घटाएंगे। तो हम लोग लिखेंगे समीकरण तीन में से समीकरण चार को घटाने पर। तो समीकरण तीन में से समीकरण चार को घटाने के लिए हम लोग सबसे पहले समीकरण तीन ऊपर लिख लेते हैं, ये कुछ इस तरीके से। समीकरण चार को आप नीचे लिख लीजिए और ये हो जाएगा दस। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, जब भी हम लोग घटाते हैं तो घटाते समय चिन्ह बदल जाता है, ठीक है, और जोड़ते समय चिन्ह में कुछ भी परिवर्तन नहीं आता है। जैसे अगर घटाएंगे ना तो सभी चिन्ह बदल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये प्लस छः एक्स था, अब ये माइनस छः एक्स हो जाएगा, तो प्लस से माइनस हो गया। अब चूंकि ये माइनस दो वाई है ना तो अब ये प्लस दो वाई हो जाएगा, और यहाँ पे प्लस दस था तो ये माइनस दस हो जाएगा। यानी कि घटाते समय सभी चिन्ह बदल जाता है, जो माइनस रहेगा वो प्लस हो जाएगा, जो प्लस रहेगा वो माइनस हो जाएगा। तो इस चीज़ को हम लोग थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपसे कहा जाए कि छः में से तीन को घटाइए, इसको आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अगर आपसे कहा गया है कि छः में से तीन को घटाइए तो आप क्या करेंगे, क्योंकि घटाते समय चिन्ह बदल जाता है। देखिए कैसे, अगर आपसे छः में से तीन घटाने के लिए कहा गया है तो आप कैसे करेंगे, छः और तीन लिखेंगे, फिर यहाँ पे माइनस लिख देंगे, तभी तो यहाँ पे घटा के तीन आएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये प्लस छः था और ये प्लस तीन था, लेकिन जब घटाना था तो घटाने के लिए अगर कहा था तो ये प्लस तीन से अब ये माइनस तीन हो गया, तो चूंकि प्लस से माइनस क्यों हुआ है, क्योंकि आप घटा रहे हैं। लेकिन अगर आपको कहा जाए कि छः में तीन जोड़िए तो ये पहले से प्लस था और ये भी प्लस है, तो जब जोड़ने के लिए कहा जाता है तो ऐसे जोड़ लेते हैं, इसके पहले ये चिन्ह कुछ भी परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए देख सकते हैं कि घटाते समय चिन्ह बदल जाता है। तो हम लोग यहाँ पे प्लस था तो माइनस कर लेंगे, माइनस है तो प्लस कर लेंगे और यहाँ पे माइनस, ठीक है। तो चूंकि मैंने बताया कि अगर समान समान चिन्ह रहता है तो हम लोग घटाते इसीलिए ताकि एक चिन्ह बदल जाए, और जब एक चिन्ह बदल जाएगा तो फिर वो आसानी से कट जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग इसको हल करेंगे तो ये छः एक्स है और ये माइनस छः एक्स हो गया ना, अब ये प्लस छः एक्स नहीं रहा, अब ये माइनस छः एक्स हो गया। तो अगर आप लोग इसको ऐसे हल करेंगे छः एक्स माइनस छः एक्स तो कितना आएगा, जीरो आएगा, यानी कि जीरो आएगा तो इसको हम ऐसे काट सकते हैं। अब इसको नौ वाई और प्लस दो वाई हो गया ना, तो इसको ऐसे हल करिए नौ वाई प्लस दो वाई, इसका मतलब इसको हल करने का मतलब ये होता है ऐसे नौ वाई प्लस दो वाई, ठीक है। तो नौ में दो दो जोड़ेंगे कितना आएगा, ये ग्यारह आ जाएगा, वाई है तो वाई लिखिए, फिर बराबर। अब इक्कीस में से दस घटाएंगे तो ग्यारह आ जाएगा। अब यहाँ पे ग्यारह गुणा वाई है ना, तो यहाँ से वाई बराबर हो जाएगा ग्यारह बटे ग्यारह, इसे काटेंगे तो एक आ जाएगा। तो चूंकि y बराबर कितना आ गया, y बराबर एक आ गया। अब इस y के मान को हम समीकरण तीन में, समीकरण एक में रखें, दो में रखें, तीन में, चार में, किसी में भी रखेंगे तो हमारा x का मान आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इस y के मान को समीकरण एक में रखते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा और अच्छे से यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने ये एक दूसरा सवाल लिया है, ठीक है, ये दूसरा सवाल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस तीन एक्स प्लस वाई बराबर एक है और पाँच एक्स माइनस दो वाई बराबर माइनस तीन है। तो यहाँ पे कैसे गुणा करेंगे, तो देखिए इस एक्स के पहले माइनस तीन है तो हम लोग माइनस पर ध्यान नहीं देते, केवल संख्या पर ध्यान देंगे। तो यहाँ पे केवल तीन है तो इस तीन का गुणा आपको दो में करना रहेगा और यहाँ पे एक्स के पहले पाँच है तो इस पाँच का गुणा आपको समीकरण एक में करना रहेगा। तो यहाँ पे मैंने गुणा कर दिया, तो आप देख सकते हैं गुणा करने के बाद यहाँ पे पंद्रह वाई पंद्रह एक्स हो गया, यहाँ पे पंद्रह एक्स हो गया है, दोनों पंद्रह एक्स है, लेकिन यहाँ पे माइनस का चिन्ह है, यहाँ पे प्लस का चिन्ह है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों चिन्ह विपरीत है, तो हम यहाँ पे जोड़ेंगे। क्यों जोड़ेंगे, क्योंकि ये चिन्ह विपरीत है और चूंकि आपको पता है कि जोड़ते समय चिन्ह में कोई बदलाव नहीं होता है, तो जब जोड़ेंगे तो चिन्ह में कोई बदलाव नहीं होगा, तो ये पूरा कट जाएगा, ये कोई भी चिन्ह नहीं बदलेगा। अब ये पाँच वाई है और ये माइनस छः है, इसको हल करेंगे तो माइनस एक वाई हो जाएगा और इसको अगर हल करेंगे तो पाँच में से नौ घटेगा, कितना आएगा, माइनस चार आएगा, ठीक है। अब इसको मतलब आप समझ जाइए कैसे हल करना है, मतलब मेन चीज़ यही हमें समझाना था। अब चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। तो अब लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर।
तो अब हम लोग y का मान समीकरण एक में रख लेते हैं। तो समीकरण एक सबसे पहले यहाँ पे लिख लेते हैं दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर सात। तो यहाँ से ये हो जाएगा दो एक्स प्लस वाई की जगह एक रखना है, तीन गुणे एक हो जाएगा, फिर बराबर सात। तो यहाँ से ये हो जाएगा दो एक्स बराबर सात, यहाँ पे तीन एकम तीन हो जाएगा, प्लस तीन है ना तो बराबर के दूसरे साइड माइनस तीन हो जाएगा। तो यहाँ से ये हो जाएगा दो एक्स बराबर सात में से तीन घटेगा चार, और यहाँ से एक्स बराबर हो जाएगा चार बटा दो, दो एकम दो, दो दूनी चार। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक्स बराबर दो बटे एक आ गया, और एक से दो में भाग देंगे कितना आएगा, दो ही तो आएगा। तो इस तरह से x बराबर दो आ गया और y बराबर एक आ गया। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसी सवाल को जब प्रतिस्थापन विधि से भी हल किया था तब भी x बराबर दो आया था और y बराबर एक आया था। यानी कि एक ही सवाल को आप किसी भी विधि से हल करेंगे तो उत्तर सेम ही आएगा, ठीक है। तो I hope आपको अब आपको विलोपन विधि भी समझ आ गया होगा। चलिए मैं इसे एक बार और दोहरा देता हूँ। सबसे पहले आपको समीकरण एक और दो मान लेना है, फिर यक्स के पहले जो संख्या दिया रहता है उसका गुणा समीकरण दो में करेंगे और दूसरे समीकरण में यक्स के पहले जो संख्या रहता है उसका समीकरण एक में गुणा करेंगे। अब गुणा करने के बाद देखते हैं कि ये वाला यक्स वाला जो है बराबर आ गया है, तो बराबर आता है, ये तो बराबर हमेशा जब भी गुणा ऐसे करेंगे ना तो ये पहला पद हमेशा बराबर रहेगा। तो आपको केवल चिन्हों पर ध्यान देना है। अगर चिन्ह प्लस प्लस रहेगा या फिर चिन्ह माइनस माइनस रहेगा, यानी कि दोनों का चिन्ह एक समान रहेगा इस तरह का ये, अगर दोनों का चिन्ह एक समान रहेगा तो हम क्या करेंगे, घटाएंगे। क्यों घटाएंगे? क्योंकि घटाने पर चिन्ह अलग-अलग हो जाता है, तो अलग-अलग होगा तभी तो कटेगा। तो यहाँ से कट के y का मान आ जाएगा। अगर y का मान आ गया तो उसी y के मान को हम समीकरण एक दो तीन चार किसी में भी रखेंगे तो हमारा x का मान आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैंने आप लोगों को इतने सरल तरीके से प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि से समझा दिया। अब मैं आप लोगों को एक सवाल देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये रैखिक समीकरण है, आप लोग इसको हल करके x और y का मान कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और आप लोग इसे दोनों विधियों से हल करिएगा, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि से। इसका आंसर जो आएगा बस आपको आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है।